हेलो, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोग सब अच्छे होंगे, काफ़ी मज़े में होंगे। Welcome back to the channel. एक नए वीडियो में फिर से आप लोगों का स्वागत है। तो आज का ये वीडियो है, ये बनाया हूँ एक टॉपिक पे जो कि अक्सर लोग मेरे से जानना चाहते हैं, पूछते हैं। तो ये टॉपिक क्या है वो आपको खैर टाइटल से तो पता चल ही गया होगा। तो जी हाँ, ये है about my Tata Safari model 2021। तो मैं अपना Tata Safari 2021 model last year सितंबर में लिया था। जस्ट अराउंड 15 डेज बैक हमारा मेरा वन ईयर कंप्लीट हुआ है उसका। तो अक्सर लोग मुझसे पूछते हैं जब मिलते हैं कि मैंने Tata Safari क्यों लिया, जबकि इस सेगमेंट में और भी बहुत सी गाड़ी अवेलेबल हैं, बहुत सी अच्छी कार्स, एसयूवीज और अनदर कैटेगरीज में भी अवेलेबल हैं। तो मैंने Tata Safari को ही क्यों चुना और मैंने टाटा पे इतना ज़्यादा पैसा क्यों इन्वेस्ट किया। तो इस वीडियो में मैं उसी के बारे में बात करूंगा कि मैंने क्यों Tata Safari ही चूज़ किया। और जब मैंने टाटा जब Safari चूज़ किया तो ये कार सेलेक्ट करने के सफ़र में क्या-क्या मेरे क्राइटेरिया थे और किन-किन कारों को मैंने कंसीडर किया, देखा, टेस्ट ड्राइव लिया एंड फाइनली कैसे मैं फाइनल Tata Safari पे को कंक्लूड किया एज my final product. तो इस वीडियो को मैं डिफरेंट कैटेगरी में डिवाइड करूंगा। First category where I will talk about कि क्या-क्या क्राइटेरिया थे जब मैंने कार देखना शुरू किया, और उसके बाद मैं फिर uh, बताऊंगा कि मैं जब कार देख रहा था तो मैंने कौन-कौन से कार देखे, क्या-क्या कंसीडर किए, किन के टेस्ट ड्राइव लिए, किन के बारे में पता किया जा, जाना उनके बारे में। एंड then last में फिर मैं बताऊंगा कि uh, मैंने Tata Safari ही क्यों चूज़ किया, क्या मुझे पसंद आया Tata Safari में, क्या ना नहीं पसंद आया। तो लास्ट में मैं वो एज ए कंक्लूजन ये बताऊंगा कि मैंने Tata Safari ही क्यों लिया। ओके, तो जब एक साल पहले मैंने कार देखना शुरू किया, इससे पहले मेरे पास फाइव सीटर थी फिएट पुंटो, और मैं उस कार से काफ़ी खुश था। काफ़ी स्ट्रॉन्ग कार था, ड्राइव भी काफ़ी इंजॉय करता था, काफ़ी कंफर्टेबल था, मतलब अपने सेगमेंट के हिसाब से अगर देखें तो मैं काफ़ी खुश था उस कार से। पर फिर प्रॉब्लम वो हुआ कि वो कार हमारे लिए छोटी पड़ने लगी। तो जब Tata Safari खरीदने का मेन बात आया तो मेरा फर्स्ट क्राइटेरिया वहीं से शुरू होता है। तो मेरा फर्स्ट क्राइटेरिया था कि मुझे सिक्स या सेवन सीटर कार चाहिए थी, because हमारे फैमिली में हम जब वेरी फ्रिक्वेंट रोड ट्रैवल पे जाते हैं, लॉन्ग हॉलीडे पे जाते हैं और ड्राइव करता हूँ, तो हम लोग एटलीस्ट सिक्स मेंबर हैं, जिसमें सीनियर सिटीजन्स, एल्डर पीपल भी है और दो बच्चे हैं। उसके बाद मेरा दूसरा क्राइटेरिया था कि मुझे ऐसी कार चाहिए जिसका इंजन पावरफुल हो और मुझे पावर का कहीं कोई इशू नहीं हो, मैं हिल में जाऊँ, हाईवे पे जाऊँ, सिटी में ड्राइव करूँ, मुझे पावर का कोई इशू नहीं होना चाहिए। तो मेरा सेकेंड क्राइटेरिया वही था कि पावरफुल इंजन उसमें होना चाहिए। थर्ड था कि वो कंफर्टेबल होना चाहिए, मैं कितनी लॉन्ग जर्नी भी करूँ, ड्राइव भी करूँ, कंफर्ट में कोई इशू नहीं आना चाहिए। वो सबके लिए comfort, not just driver and co driver के लिए, बट मिडिल रो में जो बैठते हैं उनके लिए भी इक्वली कंफर्टेबल होना चाहिए ताकि उनको कोई फैटिक नहीं आए कितने भी लंबे ट्रैवल करें। और उसके बाद मेरा फिर नेक्स्ट क्राइटेरिया था कि कार काफ़ी सिक्योर एंड सेफ होना चाहिए, स्ट्रॉन्ग बिल्ड होना चाहिए। तो जो भी कार लेना था उसका टॉप मॉडल लेना था, because मैं टॉप मॉडल चाहता था, मुझे आफ्टर मार्केट कुछ नहीं कराना था। मैं चाहता था सब कुछ जो भी चाहिए मुझे वो शोरूम से लेने के बाद ही मुझे मिल जाए। और टॉप मॉडल का एक फ़ायदा होता है कि उसमें additional passive and active safety features भी होते हैं, जैसे सिक्स और सेवन एयर बैग्स होते हैं। हाँ, उसके बाद इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया था कि मुझे डीजल कार ही लेना था, because कुछ मुझे लॉन्ग ड्राइव पे जाना था, लंबे लंबे डिस्टेंस ट्रैवल करना था, तो मुझे डीजल ही चाहिए था। एंड फिर एक इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया था कि मुझे ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन चाहिए था, वो प्रॉपर ऑटोमेटिक चाहिए था, not A M T नहीं, प्रॉपर टॉर्क कन्वर्टर ऑटोमेटिक या डी सी टी का चाहिए था, जिसमें परफॉर्मेंस में भी कोई इशू नहीं हो। तो ये सब क्राइटेरिया थे जिनके बेसिस पे मैं कार देखना चाहिए। फिर हमारा एक और कंसिडरेशन था जो कि था बजट का। हम मेरा बजट विद इन अंडर थर्टी लैक्स था। वैसे तो हम ट्वेंटी फाइव लैक्स तक देखते थे, पर एट मैक्स स्ट्रेच करते तो विद इन थर्टी लैक्स, उससे ज़्यादा हमें नहीं जाना था किसी भी आ, किसी भी सिचुएशन में। तो ये भी एक इम्पॉर्टेंट क्राइटेरिया था, कह सकते हैं कि एक लिमिटेशन था जो कि हमें फॉलो करना था। ओके, तो मैं अब बताता हूँ कि अपने कार सिलेक्शन करने के जर्नी में मैं कौन-कौन कार को देखा और आ, किस रीज़न से उन कारों को मैंने रिजेक्ट किया, फाइनल उनके लिए, फाइनली उनके लिए नहीं गया। ओके, तो यहाँ मैं जो भी बात करूँगा वो मोस्टली मैं यूटिलिटी बेसिस पे बात करूँगा, यूटिलिटी और फंक्शनल बेसिस पे। टेक्निकल डिटेल में नहीं जाऊँगा। टेक्निकल डिटेल में भी जाऊँ तो बहुत हर कार एक दूसरे से डिफरेंट है, बहुत अलग हैं, तो मैं वो ज़्यादा टेक्निकल डेप्थ में नहीं जाना चाहता यहाँ पे। ऑफकोर्स जब मैं ले रहा था मैंने टेक्निकल एस्पेक्ट भी कंसिडर किया था, पर वो किसी और वीडियो के लिए टॉपिक होगा अगर हम चाहते कवर करना इन फ्यूचर। यहाँ पे मोस्टली मैं यूटिलिटी और फंक्शनल बेसिस पे ही बात करूँगा। तो सबसे पहले मैं जब शुरू किया था, स्टार्ट किया था इस सेगमेंट में देखना, तो मैंने एर्टिगा, मारुति सुजुकी एर्टिगा और मारुति सुजुकी एक्सएल सिक्स भी देखा। तो मैंने वो देखा था just to, because I say that starting car है इस सेगमेंट का, entry level if we talk about this segment, तो वो भी देखा। पर उसमें वही था कि मैं जे फाइनली डीजल मैंने डिसाइड किया डीजल के लिए जाना है, तो वो पेट्रोल कार थी, तो मैं वो कंसिडर भी नहीं किया। और जो पावर उनमें मिलता था, I think some hundred three B H P का पावर है, वो भी मुझे एडुकेट नहीं लगा। uh, तो फिर एर्टिगा और एक्सेल सिक्स इसी रीज़न से मैंने ड्रॉप कर दिया because वो पेट्रोल में ही थे और पावर भी जो चाहिए था वो मुझे उतना एडुकेट नहीं लगा। उसके बाद मैं फिर अल्काजार दिखा because Alcazar just उसी वक्त लॉन्च हुआ था, हर तरफ उसकी चर्चाएँ हो रही थी, लॉन्च इवेंट, बड़ी बड़ी बातें आ रही थी। तो मैं भी अल्काजार देखने गया। लुक वाइज मुझे भी काफ़ी अच्छा लगा, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं लगा, काफ़ी मॉडर्न लुक था, अच्छा दिख रहा था, रोड प्रेजेंस भी ठीक ठाक ही था, तो उस हिसाब से मुझे ठीक भी लग रहा था। ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन भी था, डीजल भी था, सब कुछ ठीक था। तो वो देखने उस हिसाब से मैंने अल्काजार को भी कंसिडर किया और उसे देखने भी गया। पर कहाँ पे अल्काजार मात खा गया मेरे चॉइस के लिए और कंसिडरेशन में, तो एक तो था कि वो डीजल का जो इंजन था वो सेम क्रेटा वाला इंजन था, सेम 113 bhp power वाला। तो वो पावर इंजन मुझे उतना सफिशिएंट नहीं लगा, एडुकेट नहीं लगा। मैं ये नहीं कहता कि वो बेकार है, पावरफुल नहीं है, ऑफकोर्स वो it it is power adequately, वो एडुकेट पावर है, मोस्ट ऑफ द लोगों का जो भी ज़रूरत है वो पूरा कर देगा, पर मुझे थोड़ा ज़्यादा उससे पावरफुल कार चाहिए। तो वो कहीं पे मुझे वो एक रीज़न था जो मुझे वो आ, सूट नहीं कर रहा था, मुझे को अब खुद को सूट करता हुआ नहीं दिख रहा था। पर और इसके बाद जो उसका सबसे मेजर ड्रॉबैक था वो ये था कि उसके टॉप एंड डीजल अगर मैं गया तो वो सिक्स सेवन तो छोड़िए, वो फोर सीटर कार मेरे लिए बन के रह रहा था। Because top Alcazar का मॉडल जो था उसमें मिडिल रो में बस कैप्टन सीट थे, बेंच बेंच सीट नहीं थे, और उसके लास्ट रो में ऑलमोस्ट नो स्पेस था, इवन किड्स के लिए नहीं। मैं तो सिक्स फीट वन इंच का हूँ तो मेरे लिए तो कोई सवाल ही नहीं था। मेरे फैमिली में जो छोटे हाइट के थे, फाइव फीट उससे छोटे फाइव एंड हाफ फीट के, उनके लिए भी उसका लास्ट रो कंफर्टेबल नहीं था एट ऑल। तो इस हिसाब से अगर हम कंसिडर करें तो उसके टॉप डीजल वर्जन में, टॉप मॉडल में ओनली कैप्टन सीट मिडिल में मिलता था और आप आगे के दो सीट मिलके तो वो अल्टीमेटली फोर सीटर बन के रह गया था हमारे लिए। तो ये एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग पॉइंट था जो कि हमें अल्काजार के लिए नहीं जाने दिया फर्दर, मीन्स वो हमारे लिस्ट से ड्रॉप हो गया। फिर हमने कंसीडर किया एम जी हेक्टर प्लस, वो भी नई कार लॉन्च हुई थी इंडिया में, धमाल मचाए हुए थे। एम जी हेक्टर ने काफ़ी धमाल मचा दिया था। फिर उसके बाद एम जी ने एम जी हेक्टर प्लस लाया, तो वो कार भी हम देखने गए। तो डेफिनेटली वो कार का लुक हमें अच्छा लग रहा था, लुक में मुझे कोई इशू नहीं था, इंटीरियर भी मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा था और उसका रोड प्रेजेंस भी काफ़ी अच्छा था, कोई डाउट नहीं था इसमें। बट अगेन क्या इशू आया था M G Hector plus diesel top model जब देखने गए तो उसमें ऑटोमेटिक नहीं था, मैनुअली ओनली ऑप्शन था। तो वहीं पे वो जो था मेरा एक क्राइटेरिया वो सूट नहीं किया। एंड then further उसके लास्ट रो में भी जो स्पेस था वो कंफर्टेबल नहीं था। इवन किड्स के लिए भी बहुत मुश्किल से ही वो कम स्पेस मिल रहा था। तो लास्ट रो का स्पेस एट ऑल कंफर्टेबल नहीं था। तो ये एक रीज़न हो गया। और थर्ड रीज़न था कि उसका हाई स्पीड ड्राइविंग स्टेबिलिटी मेरे को उतना पसंद नहीं आया। Of course I am not telling कि वो ख़राब था, बहुत बुरा था, क्योंकि आपको इस प्राइस रेंज पे जाते हो, इस सेगमेंट में जाते हो तो हर कार एक बेहतर ढंग से ही बना हुआ है, अच्छे ढंग से ही बना हुआ है, काफ़ी कुछ रिसर्च करके सोच करके ही बनाया गया है। पर फिर भी कंपेरेटिवली उस सेगमेंट में अदर कार जो है उनके कंपेरिजन में मेरे को उसका हाई स्पीड ड्राइविंग स्टेबिलिटी उतना पसंद नहीं आ रहा था। तो ये एक और रीज़न था एम जी हेक्टर प्लस को नहीं चूज करना। तो अब आया इस सेगमेंट का किंग और you can say that super car of this segment, वो था Toyota Innova, Toyota Innova Crysta. तो ये कार सब लोग हर तरह से इस सेगमेंट का किंग है सही में। मतलब इस कार में आपको कंप्लेन करने के लिए बहुत कम ही मिलेगा। ऑलरेडी वेल प्रूवन कार है। आ, मतलब ये मतलब इतनी ज़्यादा इसकी सेल होती है, इतने ज़्यादा इसे पसंद करने वाले हैं। तो ऑफकोर्स इस कार को मतलब के लिए आप भी कोई कंप्लेन और ड्रॉबैक निकलना इतना आसान नहीं है। पर फिर भी हमारा जो आ, कुछ क्राइटेरिया था, हमने कुछ सोच के गया था, उसमें मैं क्रिस्टा फिट नहीं हुआ। तो अगर मैं इसके पॉजिटिव फर्स्ट बोलूँ क्रिस्टा को, तो ये कार काफ़ी स्पेसियस है। बोलूँगा आप इस सेगमेंट में जितने भी कार देखा उसमें सबसे ज़्यादा स्पेस कंफर्ट इसमें था। इवन लास्ट रो भी इसका काफ़ी यूजेबल था। और उसके बाद इवन इसके सारे रो यूज करने के बाद भी इसके बूट में लगेज रखने का स्पेस मिलता है। हमें 300 लीटर का लगेज स्पेस मिल रहा था। तो यूटिलिटी वाइज ये इस सेगमेंट का सबसे बेस्ट कार थी, उसमें कोई डाउट नहीं था। ड्राइविंग कंफर्ट भी अच्छा था, इसमें भी कोई डाउट नहीं था। तो फिर क्या रीज़न था कि हम इनोवा क्रिस्टा के लिए नहीं गए? तो कुछ रीज़न है जो कि मेरा पर्सनल रीज़न हो सकता है, ऑफकोर्स, या मेरा पर्सनल ही है, हो क्या सकता है, बहुत लोगों को तो वो पसंद आता है इनोवा क्रिस्टा। तो फर्स्ट रीज़न तो सबसे पहला रीज़न तो यही था कि इनोवा क्रिस्टा के टॉप मॉडल डीजल का जो प्राइस था वो किसी भी तरह से मेरे को नहीं लग रहा था कि वो जस्टिफाई करता है जो प्राइस वो चार्ज करते हैं। मेरे को ये ओवर प्राइस्ड ही लग रहा था। अगर मैं उसका टॉप मॉडल डीजल के लिए जाता तो वो अराउंड थर्टी लाख बेंगलोर में बेसिकली ऑन रोड आ जा रहा था, थर्टी लाख का उससे थोड़ा ऊपर ही। तो वो किसी भी तरह से जस्टिफाई नहीं कर रहा था मेरे <laughs> मेरे अंतर आत्मा को। बेसिकली वो कहते हैं ना कि आ, मन नहीं मान रहा था कि इतने प्राइस थे कि मैं ये इनोवा लाऊं जिसमें फीचर्स भी उतने नहीं है। आजकल जो भी मॉडर्न कार होते हैं उससे ज़्यादा फीचर्स के साथ आ रहे हैं, सब कुछ के साथ आ रहे हैं, तो वो सब कुछ वहाँ लैक कर रहा था और मुझे कुछ ज़्यादा ही ओवर प्राइस लग रहा था।
और सेकेंड ये था कि जब मैं इसे सफारी से कंपेरिजन किया तो मुझे सफारी का लुक एंड रोड प्रेजेंस काफ़ी ज़्यादा इम्प्रेसिव लगा। एंड ये सब्जेक्टिव है, मुझे लगा, मैं जब कंपेयर किया तो मुझे काफ़ी ज़्यादा सफारी प्रॉपर एसयूवी टाइप का दिख रहा था। ऑफकोर्स इनोवा क्लेम भी नहीं करते हैं कि वो एसयूवी है, एमपीवी क्लेम करते हैं और वो उसको जस्टिफाई करते हैं और उसी के अकॉर्डिंग वो सारा फुलफिल भी करते हैं। सो उसमें कोई डाउट नहीं है, कोई कंप्लेन नहीं है। पर मुझे एसयूवी टाइप का स्टैंड चाहिए था तो मुझे सफारी का लुक, रोड प्रेजेंस, स्टैंड काफ़ी अच्छा लगा कंपेयर टू इनोवा। तो यही एक कुछ रीज़न थे जिसके कारण फर्दर मैं इनोवा क्रिस्टा को भी सिलेक्ट नहीं किया। तो फाइनली जब इन सब कार को रिजेक्ट किया तो उसके बाद मैं सफारी देखने गया। तो सफारी का सबसे पहला इंप्रेशन तो वही जैसे मैंने बताया कि उसका रोड प्रेजेंस और स्टैंड्स वो काफ़ी मुझे पसंद आया। उसका एसयूवी लुक वो काफ़ी मुझे अट्रैक्टिव किया, काफ़ी पसंद आया। तो ये फर्स्ट था जो अपने तरफ मुझे अट्रैक्ट किया कि चलो थोड़ा और ज़्यादा इसके बारे में समझो और एक्सप्लोर करो। एंड uh, जब लुक से मैं सेटिस्फाइड हो गया तो फर्दर मैं जब गया डिटेल में देखने तो उसका इंजन चेक किया तो इंजन जो है उसका 170 B H P around power, 350 N M का टॉर्क है। तो ऑफकोर्स मुझे काफ़ी पावर भी मिल रहा था, टॉर्क भी मिल रहा था, जो कि मेरे लिए सफिशिएंट था, मेरे यूज़ के लिए और मेरे ड्राइविंग रिक्वायरमेंट के लिए मोर देन सफिशिएंट था। तो ये क्राइटेरिया वो मीट कर गया। उसमें मुझे प्रॉपर ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन मिल रहा था जो कि हुंडई टूसोन से सोर्स किया हुआ था, तो वो काफ़ी अच्छा गियर बॉक्स, काफ़ी स्मूथ था, उसका परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा था। तो ये भी क्राइटेरिया मेरा फुलफिल हो गया। डीजल में मुझे मिल रहा था, सफारी तो डीजल में ही आता है, तो ये क्राइटेरिया तो बाय डिफ़ॉल्ट ही मेरा चेक्ड हो गया। उसके बाद का फिर था कि कंफर्ट, काफ़ी कंफर्टेबल था। जब हम उसमें बैठ के टेस्ट ड्राइव लिया, मिडिल में फिर अपने फैमिली मेम्बर को बिठा के चेक किया, कहीं भी किसी को कंफर्टेबिलिटी में कोई इशू नहीं था, कोई कंप्लेन नहीं था। और उसका प्रूफ तो मैं लेने के just one and half month बाद मैं एमपी ट्रिप के लिए निकल गया था। बेंगलोर से एमपी का रोड ट्रिप किया था, वो अराउंड forty five forty six hundred kilometre का ड्राइव था। तो उसमें हमारे साथ सीनियर सिटीजन्स थे, दो मेरे बच्चे थे। कभी किसी ने कोई भी कंफर्टेबल कंफर्ट को लेके कोई कंप्लेन नहीं किया, कहीं भी कोई, बच्चे से लेके बूढ़े तक। और इस पूरे ट्रिप में मैं सोलो ड्राइवर था, तो कहीं मुझे कोई कंप्लेन नहीं रहा कि मैं ड्राइव करके एंड ऑफ द डे बहुत थक गया हूँ, अब कल मैं ड्राइव नहीं कर सकता, रेस्ट चाहिए, कभी ऐसा फील नहीं हुआ। तो ड्राइवर से लेके पैसेंजर सभी तक सभी काफ़ी सेटिस्फाइड थे उसके कंफर्ट से। तो ये कंफर्टेबिलिटी, अब कंफर्ट सेक्शन में भी ये हमारा क्राइटेरिया टिक हो गया। उसके बाद था कि इसका राइड राइड क्वालिटी भी काफ़ी अच्छा था। इसका suspension, I was very impressed. जिस टाइप का सस्पेंशन सेटअप था, राइड क्वालिटी था, मैं काफ़ी इम्प्रेस था उससे।
और ड्राइविंग में भी मुझे काफ़ी अच्छा एसयूवी टाइप का इंस्टांस लग रहा था। हाँ, मैं बहुत लोगों का कंप्लेन था कि उसका स्टीयरिंग हैवी है, हाइड्रोलिक है, पर चूँकि मैं फिएट पुंटो से आया था, वो भी हाइड्रोलिक स्टीयरिंग ही था, तो मुझे उसमें कोई इशू नहीं लगा कि स्टीयरिंग ज़्यादा हैवी है। I was use to of that, तो उसमें मुझे मुझे कोई इशू नहीं लगा। और फिर उस हमारा क्राइटेरिया था कि सेफ्टी एंड बिल्ड क्वालिटी, उसमें तो कोई डाउट ही नहीं है। जब आप टाटा की बात करते हो तो बिल्ड क्वालिटी और सेफ्टी के सारे फीचर्स भी थे, सिक्स एयरबैग्स में मिल रहा था, टॉप मॉडल ले रहा था। तो मेरा मॉडल है एक्स जेड ए प्लस जो मैंने लिया था हूँ, तो इसमें भी मेरा कहीं भी कोई इशू नहीं था। तो मैं हमारा ये क्राइटेरिया भी Tata Safari 2021 मॉडल ने फुलफिल कर दिया अच्छे से। तो ये सारे रीज़न हैं जो कि हमें फाइनली सफारी की तरफ जाने के लिए प्रेरित किया और और ये कह सकते हैं कि जो हमारा सोच था उस सोच को मैच किया सफारी ने। तो ये रीज़न थे जिसके कारण हम अल्टीमेटली Safari 2021 मॉडल फाइनली अपने फैमिली में लाए। और अब वन ईयर्स तो हो गया, अराउंड फिफ्टीन डेज पहले ही वन ईयर कंप्लीट हुआ और हम लोग अभी तक काफ़ी सेटिस्फाइड है। वन वन ईयर में अराउंड थर्टीन थाउजेंड किलोमीटर चलाया। उसमें मेजर ट्रिप रहा, जैसे बेंगलोर से एमपी के मध्य प्रदेश हम लोग गए थे, फिर उसके बाद बेंगलोर से रामेश्वरम मदुरई वो वाला रूट किए थे, सब जगह तो काफ़ी सेटिस्फाइड है, उसमें कहीं किसी को कोई कंप्लेन नहीं आ रहा। ओके, तो अब ऐसा तो है नहीं कि हमने Tata Safari 2021 उठा लिया और चूंकि मैंने उठा लिया तो वो कार अब महान बन गया, उसमें कोई इशू ही नहीं है, it it has become a perfect car कि मैंने जस्ट लिया और उसमें कोई इशू नहीं है, तो ऐसा कुछ नहीं है। ऑफकोर्स उसमें भी कुछ कंप्रोमाइज़ थे, तो ऐसा बोल सकते हैं कि हम उन कंप्रोमाइज़ से अवेयर होके ही उस गाड़ी को आ, हमने फाइनली पसंद किया और, और उसका ऑनरशिप लिया। तो मैं मैं बोलूँ कि क्या क्या कंप्रोमाइज़ हमें इमीडिएटली उस समय जब ले रहे थे दिखा, तो सबसे फर्स्ट तो था कि उसका boot space, no boot space at all. 74 75 litre boot space वो बोलते हैं विथ ऑल रोज अप, वो किसी यूज़ कर रही है, किसी यूज़ करनी भाई। उसमें चूहे और खरगोश के फैमिली जाए तो शायद उनका कुछ सामान उसमें आ जाए, अदरवाइज किसी भी ह्यूमन बीइंग का पॉसिबल ही नहीं है कि वो सारे रो आप में कहीं लॉन्ग ट्रिप पे जाओ तो सामान आ जाए। हाँ, आप विद इन सिटी इधर उधर घूमते हो तो ठीक है, उसमें सारे रो यूज़ कर लो, घूम लो, पर कहीं भी बाहर जाते हो तो आप सारे रो के साथ लगेज कैरी नहीं कर सकते। तो लगेज आपको अगर कैरी करना है तो एटलीस्ट वन लास्ट रो का वन सीट फोल्ड होगा। गुड थिंग है कि लास्ट रो का सीट फिफ्टी फिफ्टी फोल्ड फोल्ड होता है, तो वन सीट फोल्ड करो, सिक्स सीट यूज करो और उसमें किसी तरह लगेज एडजस्ट करके जाओ। बट आप कहीं बहुत ज़्यादा हैवी लगेज ले जाना है, बहुत ज़्यादा सामान ले जाना है, तब तो आपको सारे लास्ट रो कम्प्लीटली फोल्ड करना पड़ेगा और तभी लगेज ले जा सकते हो, ओनली आप मिडिल रो यूज़ कर सकते हो। तो ये बहुत ही बड़ा कॉम्प्रोमाइज़ था।
सेकेंड कॉम्प्रोमाइज़ जो उस समय ही मुझे लगा जब मैं ले रहा था, स्टीयरिंग फीडबैक। स्टीयरिंग फीडबैक जो था अच्छा है, मैं इसमें नहीं कहता हूँ कि कुछ ज़्यादा बुरा है, but it could have been much better. उस सेगमेंट में और गाड़ियाँ हैं उसके कंपैरिजन में देखो तो और ज़्यादा बेहतर हो सकता था। स्टीयरिंग फीडबैक उतना अच्छा नहीं है इसका, जो कि मैंने उसी समय फील किया था, बट हाँ उतना भी बुरा नहीं लगा था कि जो कि हमें बोल, जो कि मेरे लिए आई कैन से दैट वो डिटरेंट फैक्टर होता कि नहीं uh, इसके कारण मुझे गाड़ी नहीं लेना है, पर हाँ it it can be much better. और उसके बाद थर्ड इशू दिखा था उसी टाइम में हमें हेडलाइट परफॉर्मेंस। उसके जो लाइट्स हैं, समझो हाई बीम, लो बीम और फॉग लैम्प, तीनों के परफॉर्मेंस उतने ऑप्टिमल नहीं है। अपने कंपटीशन में जो भी अदर गाड़ियाँ उनसे का, काफ़ी कम है, तो वहाँ जो था वो बेटर कर सकते थे। तो ये थे कुछ जो इमीडिएट हमें ड्रॉबैक उस टाइम में ही लगा था, पर इन ड्रॉबैक के ऊपर हम उसके पॉजिटिव जो थे वो ज़्यादा बेहतर लग रहे थे, तो अल्टीमेटली इसलिए हमने Tata Safari फाइनली अपने लिए चूज किया। होपफुली जो सब पॉइंट्स पे हम इस वीडियो में वीडियो में डिस्कस किए हैं वो आपके लिए थोड़ा यूजफुल हुआ हो, आपके लिए हेल्पफुल रहा हो। वैसे तो आप अगर कार देखने जाते हैं तो मैं तो यही रिकमेंड करूँगा कि आप खुद सार अपना खुद से जाके सारे कार को देखिए। फर्स्ट ऑफ ऑल आप अपना बेसिकली क्या रिक्वायरमेंट है वो लिस्ट डाउन कर दीजिए, क्राइटेरिया लिस्ट डाउन कर लीजिए, फिर उसके बेसिस पे आप डिफरेंट कार को खुद से जाइए, एक्सपीरियंस कीजिए, देखिए, टेस्ट ड्राइव लीजिए एंड then further decide कीजिए कि क्या आपके लिए सूट करता है, बिकॉज ईच इंडिविजुअल का रिक्वायरमेंट अलग होता है, तो वो आपको खुद डिसाइड करना होगा कि बेसिकली क्या आप चाहते हैं और क्या कौन सी गाड़ी आपके लिए सूट करती है। तो ये आप खुद से डिसाइड कीजिए और तब फिर चूज कीजिए car, that will be better. और हाँ, अब तो X U V seven double भी आ गया। जब मैं सफारी ले रहा था उस समय लॉन्च होने ही वाला था, लॉन्च अनाउंस हो गया था, पर ये तो पता था कि उसका काफ़ी लंबा वेटिंग पीरियड होने वाला है और मेरे पास उतना टाइम नहीं था वेट करने का, तो मैं उस समय वो कंसीडर किया ही नहीं था। जस्ट वो लॉन्च किया था ये पता था, उसके बड़े बड़े इवेंट चल रहे थे, शोर शराबा था। पर अभी तो आपके पास वो भी ऑप्शन है और कुछ और भी नए ऑप्शन इस सेगमेंट में आ गए, तो आप खुद से वो सब एक्सप्लोर कीजिए और फिर डिसाइड कीजिए कि कौन से कार आपको ज़्यादा। ओके, तो अब इस वीडियो को हम यहीं पे एंड करते हैं। अगर आपको सफारी को लेके कोई भी क्वेरी हो, कोई भी क्वेश्चन हो जो आप मेरे से जानना चाहते हैं तो आप कमेंट डाल सकते हैं, मैं हर कमेंट का रिप्लाई करूंगा। तो फिर इस वीडियो को आप यहीं पे एंड करते हैं। आपसे मिलते हैं फिर किसी और नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Until then, bye bye, take care.